एक कौमन क्यों हबात, बहुत सरे कि लुकान को लागना चुछे यह या टिशु कालशर का लागना चंजी से लागना चाहिए क्यों कि ऐस ना सीध के मेरे किसान को क्या प्रग पड़ता है क्या lucky मना राइज़म ब shapracha रहा हूं यह टिशु कर लागना उगना लória सीड अवलेबलने होता है कोई भी बास को 40 साल 45 साल के बाद सीड आता है और वह सीड भी जैनुएन मिलना भी होती है तो टीशु कल्चर में क्या होगा कि टीशु कल्चर में आपको कुछ अच्छा पोधा मिल गा तो उससे अपने टीशु बनाया और वह आगे प्रमट किया उ अपने लग अच्छा है तो उसका पोधा अपने टीशु बनाया तो प्रोब्लम नहीं है जैसे कि तुल्डा हो गया बंबू से बंबू सोई गया और इसका अपना लग अच्छा है कि जिस पर आपने सोचा है कि बंबू लगा नहीं तबी एक दो-तीन स्पेसिस का सीड मार् प्रोब्लम नहीं है तो उसका जैसे कि बास सीदे ने जा रहे है कोई बास तेड़े हो रहे है वह एक चीजों को कंट्रोल किया तो टीशु अच्छा है बराबर आपको सीड का इजीली मिल रहा है सीड से पोधा बना कि आप राइजम डेवलोब करके कर रहे हैं तो क्या मिलना चाहिए आप जब एक साल का पोधा लगेगा आपके आप मोटिलीटी कम हाएगी आप में पोधा लागा आज पानी दे दिया और अचानक साब को कुछ बिजली का प्रोब्लम हो गया कि कुवे को पानी नहीं मिला कुछ भी एक हो सकता है तो पंदरा दिन के पंदरा द करता जाए अपने टिशू का भी पौधा लिया तो भी एक साल का रहे एक साल का रहा तो उसमें राइजम डेवलोफ हो गया और अच्वरीटी हो तो कोई प्रोब्लम है और जैसे कि मैं तुल्डा का प्राइज मैं 40-50 रुपीस तक कोड़ कर रहा हूँ क्युकि उसमें मेरा इसलिए आपको एकी राइजम का पौधा बना आखे उसको डेवलोफ किया रहेगा तीन से चाल साइकल उसके बैए जैसे कि आप अपधर परचेसिंग करते हैं उसमें कम से कम दो से तीन शूट निकल चटाई प्रब्लम हो जाएगा इसलिए आपको राइजों का पोदा इसलिए चाहिए कि वह सच्टेन अच्छा होता है कर सकते हैं आपके पास पानी आवलेबले लेबर अच्छा है और इसलिए प्रोब्लम ने कोई देखत नहीं है कों से मन्त में करना चाहिए आज तक में 2016 से बंबु का काम कर रहा हूं मैंने पहले खुद के खेत में लगवा था और फिर बाद में मैं लोगों को पर्मोड करने लिख तो इस फुर यह से में आज तक प्रैक्टिकल देखा है आपके पार पाणिया ओलेवल्र हो तो आपको उसमें कर सकते हैं और वी पॉदा कैसा अपिसी नर्शरी से बाता है ट्रसरी में उसको धूप मिलना चाहें कम से एक महिना बहुत सरे प्रोब्लम अपने अपने खित में आजाता है तो उसके करणव आपको खित में भुट सरवाइबल करना तो उसको पहले कम से कम देड़ से दो मैंने तक हर्ड़न करना है बहार ओपन क्लाइमेट में तब आप उसको एप्रिल में प्लांटेशन कर सकते हैं तो एक लंप में से तीन साल बाद चार साल बाद कितने शूट्स अपन एक्सपेक्ट कर सकते हैं देखो डिपेंड़ करता है आपका स्वाइल आपका मैनेजमेंट तो कम से कम 6-8 तो आरम से मिलेंगे क्योंकि आज बहुत अलगा है तो एक साल में उस पूल निकले यह पूल मैं बड़े कमर्शी यूज के लिए ने पिर टेकिंग के लिए छोटे मोटी यूजिस के लिए यह पूल मेरे काम में आएगे क्योंकि कम से कम इसको दो साल मेरे के लिए देना है बराबर 20 तक रहेगा 21 को मैं जब मैं काटों गया तब यह पौदा मे सुरुपे कावाश new उसका उमर बढ़ेगा जैसे कंद उसका डेवलोफ होगा तब उसमें से मोटे वास निकलेंगे और वो जो मोटे बास निकलेंगे उतना उतना इसका कीमत प्रेश्ट में अच्छे थी आपको घंडे का थोड़ा उत्पदन गटता है तीसरे क्रोप में और लो था इसमें उल्टा है इसमें पहली क्रोप में पहली जो हर्विष्टिंग उपने कम से गमाणो कि आठ पॉल निकले अगली क्रोप में अंदर इंट्रप इंट्रपिंग में आना है इसलिए adapted सब्सक्राइब करने के बाद फिर मैंने इसको प्लांटिंग किया इसका प्लांटिंग मेरा जो हुआ था किसे पच्छी सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के बाद इसको प्लांटिंग में प्लांटिंग में इसका प्लांटिंग में आप देख सकते हैं सब्सक्राइब करें और यह थो प्लांट प्लांट में 600 प्लांट है और तो यह दो-थो तुल्डा के प्लांट प्लांट के प्लांट लगवांट यह प्लांट में 600 प्लांट है तो यह दोस्तों तुल्डा के प्लांट मेरे लगता सब्सक्राइब लेज़ा लगा इसका इपरिल में उत्पदन चालुआ तो लॉग्डॉन के करन तोड़ा सुरू में रेट नहीं मिल लाथ जैसे गवर्मेंट ने परमिशिन दे कि थोड़ा बताब सब्सक करने यहां के करा मोगयों 25 से ले के 40 रुपे तक का रेट मिला के जिक हा और इसका के संब्सक्राइब मुंस अंदर में माल निकलते हैं इक दिन के अंदर मिलता है इसमें हां इसमें पूरे खरत में कभी ये तीन ना थीन सब्सक्राइब प्रदले पकड़ लिए तो बीस-प प्रोटेक्शन मिल गया और इसको भी खुला और इसको भी एक प्रोटेक्शन मिल गया तो दो साल तक लेए शकते और जाधा बढ़ गया एक साल में इतना इसका ग्रोट गया कि अब तो इसमें मैं थोड़ा क्रॉप चेंज करूंगा उसमें मुझे दो अधिसा भी बास्का तीन स्पेसिस लगाए वह समय यहां पर तीन स्पेसिस अलग अलग इंट्रकॉपिंगा करूंगा जैसे कि आपको एक जगह पर मैं सिम्ला मिरिश्क करने वालो एक जगह पर थोड़ा धनिया कर सकते या कोई दूसरा क्रॉप जो चाहों में आने वाली वह यहां पर ट्राय करके देखने कि जो सक्सिस्फुल हुए वह और किसानों के लिए फाइदे मंद रहेगे ब्रबर हाँ यह लोग फालो करेंगे और जब इंट्रो कॉपिंग के साथ बास के साथ इंट्र सोचते तो उसके लिए थोड़ा सा यह हो जाता है तो कोई मतलब कोई है और जैसे कि अभी तुल्डा हो गया पॉलिमर्फ हो गया बलको हो गया ऐसे स्पेसिजर फार्मर लगाए गया तो इसको प्रॉपिटीब रहेगी जैसे कि अभी यह जो तुल्डा है इसमें आप गिन प्रैक्टिकली जो बोला जाता है कुछ मैंने कुछ बूक में पड़ाया कुछ जो बास में काम करने वाले पूराने लोग थे उनसे पूचा तो सब लोग बोलते हैं च्छे से आठ तक मिल सकते हां तो अभी सभी के खित में आठारा मिलेंगे यह नहीं पकड़ेंगे पिर अगले बारश में जो निकलेगा वह दो इंच तक मिलेगा और उसका हीट भी से जादा जाएगा यह मैक्सिमुम तक बढ़ेगा तीन इस तक उपर अभी तक तुल्डा के जगह पे दिखाई ने जिए अपर इसको अगरबति स्टिक के लिए कर सकते या ऊपर का पोर्शन जो यह तो अपने खेती के लिए जो सपोर्ट के लिए लगता है कोई भी वह फूट क्रॉट को सप रहेगा उतना लोगों को अब भी बास लेने जाएंगे मार्केट में तो आप कहा देखेंगा जितना सिधा बाशते अर जो श्रॉंंग रहेगा पहले सिधा देखते हैं जबते कर दो क्षक्षण राइगा और इसको मैंने 20 रुपई में भी बेचा तो भी मेरे अभी है त तो पहला मेरा एक साल चलाए और दो साल के बाद मुझे कुछ ना कुछ मेरा लागत लगा है खेती में वह निकल सकती है यह स्पेसिस में जैसे मैं तुभा तुछ लगाऊंगा तो उसमें थोड़ा समुझे डीले हो सकते क्यों कि यह कटांग पास साल के बाद आएगा हाँ ब कि अच्छे सब्सक्राज और रास ते पट्प्ती आसान बन रही उसका पका प्रोडक्चन कोश्ट कम वो गातॉगा है इसका से बास असदे o tok कर दो आउपको इसमें अच्छ भूशा जबूश्वापी आउनेह करके पर रास से पट्टी असन परूशर बिमीशो